हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं फैनकोड ओमन डी ट्वेंटी सीरीज के जो अगला मुकाबला आज होगा AZA vs DAT के बीच में। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे दोस्तों, और आपको बताएंगे कि AZA और DAT के क्या रहने वाले हैं आज के मैच का प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर का टी ट्वेंटी रिकॉर्ड क्या रहा है दोस्तों अपने करियर में, कितने मैचेस अपने टी ट्वेंटी करियर में खेले हुए हैं और कितने रन अभी तक बनाए हुए हैं, और कौन से बॉलर ने अभी तक सबसे शानदार विकेट निकाले हैं, कौन से बॉलर कंप्लीट आपको चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, किसे इस मैच में आप कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हो, कौन वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। बस आपको क्या करना है भाइयों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन जितने भी हमारे नए मेंबर है दोस्तों, इस वीडियो के थ्रू हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस मैच का अगर फाइनल टीम पाना चाहते हैं लाइनअप के बाद तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना। देखो बिल्कुल फ्री ग्रुप है दोस्तों और चालीस हज़ार से भी एवं यूज़र ने ज्वाइन कर लिया है, तो आपको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। देखो क्या है ना कि लाइनअप के बाद जो भी चेंजेस होता है हमारे फाइनल टीम के रूप में आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया जाता है। एक दो प्लेयर जो चेंज होते हैं तो वही टीम आपको अपडेट कर दिया जाता है। तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर ले। मैंने दो जगह आपको लिंक शेयर कर दिया है, इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पर कमेंट में लिंक मिल जाएगा। I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए अब हम लोग स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो ये जो मैच है ना, Al Amerat cricket ground Oman cricket में ये मुकाबला होगा। और यहाँ का अगर आप पिच कंडीशन देखते हैं दोस्तों तो देखो स्टार्टिंग में अगर आप देखेंगे तो कुछ मैचेस यहाँ पे ऐसे हुआ है जो कि बॉलर्स को सपोर्ट देखने को मिला था, लेकिन फिर भी अगर आप देखते हैं तो आज के जो मैच होने वाला है बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ का जो सरफेस है थोड़ा सा बैट्समैन को एक्स्ट्रा सपोर्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन ऐसा कहना पूरी तरह सही नहीं होगा क्योंकि ये जो मैच अभी तक ज़्यादा मैचेस हुआ नहीं है। मैं आपको लास्ट रिकॉर्ड आपको बता रहा हूँ जो कि इसके पहले जो इस ग्राउंड पे मैचेस हुए हैं उसके बेसिस पे बात कर रहा हूँ। लेकिन याद रखना काफ़ी पुराना रिकॉर्ड है ये, इस ग्राउंड पे मैचेस की बात करें तो इस वजह से थोड़ा सा आपको इस मैच में सतर्क रहना होगा। और आ, मतलब यहाँ पे अगर आप देखते हैं सबसे पहले AZA के बारे में तो देखो इनकी जो प्लेइंग इलेवन रहने वाले हैं ना, जो मैं आपको बताऊंगा अभी ग्यारह में जो प्लेयर अभी यहाँ पे नाम मैं बताने वाला हूँ, इसमें आपको लगभग सेम प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगा। सेम DAT के बारे में भी यही सेम होगा। देखो सबसे पहले यहाँ पे अकमल की बात बात करते हैं। अकमल सादात जो कि आपको यहाँ पे टीम के कैप्टनसी के लिए आपको देखते हुए नजर आएंगे, टीम के कैप्टन है, प्लस यहाँ पे आपको विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे। देखो अपने टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड में अगर आप देखते हैं तो बाईस मैचेस खेले हैं, दो सौ साठ रन स्कोर करा। विकेट की बात करते हैं तो विकेट इन्होंने निका, निकाले नहीं इन्होंने, मतलब बल्लेबाज हैं और टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए नजर आएंगे, इस वजह से इनको ट्राई करना होगा। बाकी बशीर की बात करते हैं, छह मैचेस खेले हैं, दो सौ आठ रन स्कोर करा है, विकेट नहीं मिला इनको। इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। इसके पीछे जो यहाँ पे यहाँ इनके पीछे जो लॉजिक है ना, मतलब बल्लेबाजी इनका बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो इनको ट्राई करना सही है, इन दोनों को ट्राई करते हैं। बाकी आसिफ आसिफ एल बलूशी की बात करते हैं तो चार इन्होंने चौदह मैचेस खेले, एक सौ चार रन स्कोर करा, चार विकेट इन्होंने निकाले भी हैं, यानी कि ये बल्लेबाजी तो करेंगे ही, प्लस यहाँ पे गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे और इस वजह से ये इंपॉर्टेंट भी हैं, तो इनको ट्राई करो अपने टीम में दोस्तों। बाकी यहाँ पे अगर आप देखते हैं अदर साइड के बारे में तो दो मैच खेले हैं, बैटिंग बॉलिंग से इनका रिकॉर्ड उतना कुछ खास रहा नहीं है, तो इनको मैं ड्रॉप करने वाला हूँ। वहीं अगर बात करते हैं बसिन एल के बारे में दोस्तों, ये जो इनका अगर रिकॉर्ड देखते हैं तीन मैच में अट्ठारह रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाला है। इनको अगर आप लेना चाहते हैं तो एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग आपको कम करते हुए दिखेंगे, मे बी इस मैच में एक से दो ओवर बॉलिंग करे। बाकी यहाँ पे अगर आप देखते हैं नेक्स्ट खिलाड़ी के बारे में, यहाँ पे फरीश ए एल के बारे में, तो ये जो आठ मैचेस खेले हैं, पंद्रह रन स्कोर कराए, चार विकेट निकाले, इनको अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हो, जो बल्लेबाजी प्लस गेंदबाजी दोनों करेंगे। बाकी अहमद मिर्जा जो कि अट्ठारह मैच में दो सौ इकहत्तर रन स्कोर कराया, विकेट नहीं निकाल पाए। देखो बल्लेबाजी करते हुए देखेंगे, बल्लेबाजी इनका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इनको आप एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से एज ए बैट्समैन काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेयर है और इनको अपने टीम में आप ले सकते हैं। बाकी बाहर की बात करेंगे तो ये सात मैचेस खेले हैं और 82 रन स्कोर कराए, 11 विकेट निकाला। मुझे इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतरीन लगा है, खास करके बॉलिंग के मामले में देखा जाए तो बॉलिंग कंप्लीट आपको चार ओवर तक करते हुए दिखेंगे। इनको अपने टीम में ट्राई करना होगा, बहुत ही शानदार प्लेयर है दोस्तों। इमरान मोहम्मद उन्नीस मैच खेले हैं, बाईस रन इन्होंने स्कोर कराया, पंद्रह विकेट निकाले हैं। बॉलिंग जो है बॉलिंग आपको कंप्लीट चार ओवर करते हुए दिखेंगे और एज ए बॉलर हम लोग अपने टीम में ट्राई करेंगे। अगर आप यहाँ पे ध्यान देते हैं तो आपको एक चीज़ पता चलेगा, ये ये बॉलर ही है और टीम के कंप्लीट आपको बॉलिंग करते हुए आपको डेथ ओवर भी बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे दोस्तों। मेरे हिसाब से ये इस टीम का मतलब बेस्ट बॉलर आप कह सकते हो। बाकी यहाँ पे जाहद एल बलूसी की बात करेंगे तो तेईस मैचेस इन्होंने खेले हैं, एटी टू रन स्कोर कराया, आठ विकेट निकाले हैं। मतलब बॉलिंग ही करेंगे, बल्लेबाजी तो काफ़ी कम करते हैं और बॉलिंग ही आपको कंप्लीट तीन से चार ओवर तक करते हुए दिखेंगे। जसीम की बात करेंगे तो सात मैच खेला, पैंतीस रन स्कोर कराया, पांच विकेट निकाला। आप इनको एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हो, बॉलिंग हालांकि करते हुए दिखेंगे, बॉलिंग भी आपको यहाँ पे तीन से चार ओवर तक करते हुए दिख जाएंगे। बाकी यहाँ पे संदीप की बात करेंगे, संदीप चौहान, इनका अगर रिकॉर्ड देखते हैं सात मैच में एक सौ नब्बे रन स्कोर कराया है। देखो बल्लेबाजी अगर आप देखा जाए तो इनका ये मे भी इस मैच में ओपन करेगा, अदरवाइज ये आपको फर्स्ट राउंड पे भी बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। तो इस बात का ख्याल रखना, मेरे हिसाब से ये शानदार पिक रहेगा, आप इनको ट्राई भी कर सकते हो। तो ये जो डिटेल्स आप देख रहे हैं ए जे ए जेड ए का रिकॉर्ड है ये, और डी ए टी की बात करेंगे तो डी ए टी की टीम की तरफ से जो आपको आज के प्लेइंग इलेवन रहने वाले हैं, अदनान अमीर जो कि तीन मैच खेला है, चौदह रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाला है। मुझे इनका रिकॉर्ड एज ए बैट्समैन देखोगे तो काफ़ी मजबूत लग रहा है। देखो बल्लेबाजी जो है ना ये इस मैच में बहुत ज़्यादा चांस है कि ओपन करेंगे, बाकी ओपन नहीं करते हैं तो टॉप खिलाड़ियों में से ये रहेंगे, मतलब टॉप ऑर्डर पे कभी भी आ सकते हैं। बाकी बॉलिंग देखा जाए तो मैं भी इस मैच में एक से दो ओवर करे। बाकी यहाँ पे फियाज भट्ट जो कि सत्रह मैचेस खेले हैं, two forty two fifty nine score करा, सत्ताईस विकेट निकाले भी हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। आप चाहें तो इनको कैप्टनसी या वाइस कैप्टनसी के लिए भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो।
खवार अली जो कि सैंतीस मैचेस खेले हैं, 246 रन स्कोर कराया, 37 विकेट निकाले भी हैं। बल्लेबाजी गेंदबाजी बहुत मजबूत है दोस्तों इनका, और इनको अपने टीम में आप कैप्टनसी प्लस वाइस कैप्टनसी के लिए भी चाहो तो ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से बेस्ट प्लेयर है और इनको अपनी टीम में मैं ट्राई करने वाला हूँ। अर्जुन कुमार आठ मैचेस खेले हैं, पचपन रन स्कोर कराया, छः विकेट निकाले हैं। बल्लेबाजी ये करते हैं प्लस गेंदबाजी भी करेंगे, इनको ट्राई करना होगा अपनी टीम में। अस्टीन चाओगी की बात करते हैं तो ये जो प्लेयर है ना, तीन मैच खेले हैं, सोलह रन स्कोर कराया, इनका रिकॉर्ड मुझे उतना कुछ खास नहीं लग रहा है। अयमान जो कि तीन मैच में बयालीस रन स्कोर कराए, चार विकेट निकाले भी हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे, काफ़ी मजबूत प्लेयर है और इनको अपने टीम में अपन लोग ट्राई करेंगे इस वजह से क्योंकि टीम के मिडिल पे बल्लेबाजी भी करते हैं, प्लस आपको चार ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। एक लॉजिक से आप समझ सकते हैं कि अगर बल्लेबाजी से ये बंदा फ्लॉप रहता है तो गेंदबाजी से विकेट लेने के बहुत ज़्यादा चांस है। बाकी यहाँ पे इनका रिकॉर्ड कुछ खास इनको ड्रॉप कर सकते हैं दोस्तों। लकमल की बात करेंगे, सोलह मैच में एक सौ छियासठ रन स्कोर करा है और बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन बॉलिंग आपको, बल्लेबाजी आपको करते हुए देखेंगे एज ए बैट्समैन को अपने टीम में आप ट्राई कर सकते हैं। बाकी जीसन की बात करेंगे, देखो इनको अपन लोग हम लोग कैप्टनसी के लिए ट्राई करेंगे। इसके पीछे जो रीज़न है, बल्लेबाजी बहुत ही शानदार करते हैं, टीम के ये ओपन करते हुए दिखेंगे, प्लस आपको चार ओवर तक बॉलिंग भी करते हुए दिखेंगे। 21 मैचेस खेले हैं टी ट्वेंटी रिकॉर्ड में और 573 रन स्कोर करते हुए 21 विकेट निकाले भी हैं। मुझे ये बंदा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है दोस्तों, इनको अपने टीम में कैप्टनसी प्लस वाइस कैप्टनसी दोनों आप ट्राई कर सकते हैं। मेरे हिसाब से कैप्टनसी के लिए आप इनको अपने टीम में ले सकते हैं। इमरान मोहम्मद सात मैच में 116 रन स्कोर करा है और नौ विकेट निकाले भी हैं। बल्लेबाजी बहुत ही शानदार है इनका, बॉलिंग भी करेंगे, इनको ले सकते हैं। सुल्तान अहमद आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, सोलह मैचेस खेले हैं, तीन सौ सत्तर रन बना के इन्होंने छः विकेट निकाले भी हैं, बल्लेबाजी करते हैं बहुत ही शानदार है, लेकिन बॉलिंग जो है मैं भी इस मैच में ना करें क्योंकि इनके ऑलरेडी चार से पाँच बॉलर खेल रहे हैं आज के मैच में। बाकी कमरन खान जो कि बारह मैचेस खेले हैं, 173 रन स्कोर करते हुए चौदह विकेट निकाले भी हैं, बल्लेबाजी गेंदबाजी ये करते हुए दिखेंगे और इनको अपने टीम में आप अगर चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो ये जो डिटेल्स आप देख रहे हैं दोस्तों दोनों ही टीमों का, जो बैटिंग यहाँ पे आप प्लेइंग इलेवन देख रहे हो दोनों ही टीमों का, सेम बैटिंग आपको यहाँ पे सेम प्लेइंग इलेवन आपको दोनों ही टीमों का इस मैच में देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ भाइयों काफ़ी कुछ आपको हेल्प मिला होगा। तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है भाइयों। और जितने भी हमारे नए मेंबर हैं इस मैच का फाइनल टीम के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को एक बार ज़रूर ज्वाइन कर लेना। बाकी चलिए, मैंने सारे प्लेयर्स को देखते हुए आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है बिफोर लाइनअप। याद रखना लाइनअप के बाद आपको जो टीम मिलेगा वो हम वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ही मिलेगा। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं एस आज़ाद, जो कि ए जेड ए के टीम की तरफ से मैंने आपको पहले कहा था कि इंपॉर्टेंट रहेगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि इनका सिलेक्शन कम है एस अहमद का, लेकिन मैंने आपको रिकॉर्ड बताया है, बहुत ही शानदार प्लेयर है, कभी भी गेम चेंजर प्लेयर हो सकता है और मेरे हिसाब से अगर आप इनको भी ट्राई करते हैं तो ये भी बेस्ट रहने वाले हैं।
अगर आप यहाँ पे स्मॉल लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो दोस्तों तो यहाँ इनको ले सकते हैं, अदरवाइज जो जीएल के टीम क्रिएट करना चाहते हैं, छः टीम पाना चाहते हैं ग्रैंड लीग का, वो आप चाहे तो एस अहमद को ले सकते हो। मैं फिलहाल यहाँ पे इनको ड्रॉप कर रहा हूँ, मैं भी फाइनल टीम में इनको अपनी टीम में ट्राई करूँगा। अभी फिलहाल एस आज़ाद को अपनी टीम में ले रहा हूँ। वही बैटिंग की बात करेंगे, तीन बैट्समैन को मैंने ट्राई कर रखा है। के खान आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं दोस्तों, एस चौहान को ट्राई करेंगे, एस मिर्जा, ये जो तीन प्लेयर है ना जिसमें से ए जेड ए के टीम की तरफ से दोनों बेस्ट रहने वाले हैं। डी ए टी के टीम की तरफ से मैं दोस्तों मैं एक एच खा यहाँ पे के खान को ट्राई करूंगा। बाकी आपके पास एक चॉइस है, ए बसीर को ले सकते हैं। देखो रिकॉर्ड मैंने सारे प्लेयर्स का ऑलमोस्ट आपको बता रखा है, अगर आप चाहें तो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। वीडियो को शुरू से देखा, जिसने देखा होगा उनको सारी चीज़ें पता होगा दोस्तों। बाकी ऑलराउंडर में देखेंगे, तीन ऑलराउंडर को ट्राई कर रखा है। जैसन मकसूद जो है ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए मैंने पहले कहा था कि बेस्ट रहने वाले हैं। एम इकबाल को मैं अपने टीम में ट्राई करने वाला हूँ, ये भी एक शानदार ऑप्शन रहने वाला आपके लिए। वहीं कवर अली की बात करते हैं दोस्तों, ये जो प्लेयर हैं डीएटी के टीम की तरफ से बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे ना एक चॉइस है आपके पास, एस अली बलूची को ट्राई करोगे करोगे तो कर, कर सकते हैं, क्योंकि ये जो प्लेयर है ना ये भी बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करेंगे। मैंने रिकॉर्ड आपको ऑलरेडी बताया है। मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ, इसके पीछे जो कारण है ना, मैंने चार बॉलर को ट्राई कर रखा है, क्योंकि मेरे हिसाब से आज के मतलब विकेट थोड़ा ज़्यादा गिर सकते हैं और इस हिसाब से मैं टीम क्रिएट कर रहा हूँ। बाकी अपने हिसाब से अगर आप चाहो तो चेंज कर सकते हैं। ए जेड ए के टीम की तरफ से दोस्तों ये दोनों प्लेयर मेरे हिसाब से बेस्ट रहने वाला है, एफ बट और यहाँ पे दोस्तों यू शाह को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। ये जो प्लेयर है ना ये उल्ला, ये बहुत ही शानदार आपके लिए रहने वाले हैं, जो टीम के कंप्लीट आपको लगभग चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी कैप्टनसी के लिए दोस्तों जिसन मकसूद बेस्ट रहने वाले हैं और एम इकबाल को मैं वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर रहा हूँ। देखो अभी क्या करना है, इस टीम को आप लोग सेव कर लो, लाइनअप का वेट करना दोस्तों। मैं इस मैच का फाइनल टीम आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, जिसने ज्वाइन नहीं करा है इस वीडियो के नीचे लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज्वाइन कर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.